हेलो नमस्कार दोस्तों मेरे नाम है कपील और स्वागत आप सभी कफूर आपकी सक्सेस में फ्रेंट्स इस वीडियो में अभी हम लोग देखने वाले हैं मौरी समराजी से समंधित टॉप 35 क्वेशन आंसर को जो लगबख सभी परतियों की परचाओं के लिए अतिमत पूर्ण होंगे तो इसलिए आप इन्हें याद कर लिजिगा ठीक है तो चलिए अप क्वेशन के और बढ़ते हैं और पहला क्वेशन है मौरी समराजी की अस्थापना किसने की तो मौरी समराजी के अस्थापना चंद्रगुप्ते मौरी ने की थी ठीक है इन्होंने अपने गुरु चानक्य की सहाता से नंदवन्स के अंतिम सासक धनानंद को हरा कर मौरी समराजी की अस्थापना की थी चंद्रगुप्ते मौरी मगद की गद्दी पर कब बैठा था तो 322 इसापूर्व में नेक्स्ट क्वेशन है चानक्य को और अन्य किस नाम से जाना जाता था तो इसका राइट आंसर है और विश्नुगुप्ते देखे चानक्य जो है इसे इन्हें इतिहास में विश्नुगुप्त तथा कोटिल्य के नाम से भी जाना जाता है यानि चानक्य का अन्य नाम विश चंद्रगुप्त मौर्य चानक के की सहायता से ही चंद्रगुप्त मौर्य ने विस्तरित मगत समराज की अस्थापना की थी अगला प्रशन है अर्थ सास्त्र की रचना किसने की थी तो देखे प्रसीद गरंथ अर्थ सास्त्र की रचना कोटिल्य यानि के चानक के ने की थी य इस ग्रंथ से हमें मौर्यकालिन सासन प्रसासन की जानकारी प्राप्थ होती है अगला प्रस्न है कोटिल्य के अर्थ सास्त्र में किस पहलू पर प्रकास डाला गया है तो इसका राइट आंसर है औप संडी राजनितिक नितियां पर ठीक है अभी ज़स्ट मैंने आपको बताय की कोटिल्य द्वारा लिखे ट ग्रंध अर्थ शास्त्र का संबंध किस से है राजनिती से है यानि इसमें राजनितिक नित्या पर प्रकाश डाला गया है अगला प्रस्ने है चंद्रगुप्त मौरी ने अपने अन्तिम दिन कहां गुजारे तो चंद्रगुप्त मौरी ने जीवन के अंतिम दिनों में जैन साधु भद्रबाहु से दिच्छा ग्रहन करके उनके साथ स्रवन बिल गोला चले आए और यहीं पर उन्होंने उपवास के दुआरा अपना सरीर त्याग दिया था यानि चंद्रगुप्त मौरी ने अपने अंतिम दिन जीवन के अंतिम दिन कहां गुजारे स्रवन बिल गोला में गुजारे थे यह स्रवन बिल गोला जो है यह कहां पर है तो यह मैसूर में है ठीक है करनाटक में अगला प्रशन है किस राजा की कहानी मुद्रा राच्छस नाटक का विशय है तो सबसे पहले कि मुद्रा राच्छस जो है इसके लेखक कौन है एक्जाम में कई बार question पूछा जाता है तो मुद्रा राच्छस के लेखक है विशाखा दत ठीक है और इस ग्रंथ से मौरी इति रहास मुख्यतत चंद्रगुप्त मौरी के जीवन पर प्रकास पड़ता है तो यानि कि चंद्रगुप्त मौरी की कहानी मुद्रा राच्छस नाटक का विशय है यानि इसका राइट आंसर ऑप्शन बी नेक्स्ट क्वेशन है प्रसीद यूनानी राजदूत मेगा स्थनी तो सेल्युकस निकेटर के राजदूत थे अगला प्रशन है इंडिका नामक पुष्टक के लेखक कौन है तो इंडिका नामक पुष्टक के लेखक है मेगा स्थनीज ठीक है जो कि चंद्रगुप्त मौरी के दरबार में आया थे इस पुष्टक से इंडिका पुष्टक से हमें मौरी कालिन समाज एवं पर सासन के विशे में जानकारी मिलती है अगला प्रशन है बिंदु सार के सासन के दोरान असांती कहां थी तो बिंदु सार जो की चंद्रगुप्त मौरी का उत्रा धिकारी तथा उसका पुत्र था इसके सासन काल में तच सीला तत्सिला में विद्रो हुआ था जिसे सांध करने के लिए इसने अपना पुत्र असोग को यहां भेजा था तत्सिला में यानि बिंदुसार के सासनकाल में कहां पैसानते थी तत्सिला में असानते थी अगला प्रश्न है समराट असोग किसका पुत्र था तो समराट असोग ज अगला प्रशन है मौरी वंस का अंतिम सासक कौन था तो मौरी वंस का अंतिम सासक जो था वह था ब्रेहद्रत और ब्रेहद्रत की हत्या किस ने की थी इसके सेनापती पुष्यमित्रस सुंग ने की थी 185 सा पूर्व में और मगत पर एक नए राजवंस के स्थापना की थी इस तो इसका right answer है option C, असोक, ठीक है, समराट असोक के अभिलेखों में उसे देवानाम पिर्यदर्सी तथा राजा की उपाधियों से संबोधित किया गया है लेकिन मास्की एवं गुर्जरा अभिलेख में समराट असोक का नाम असोक मिलता है, ठीक है तो इसकार्थ है देवताओं का पिर्यदर्सी अगला प्रस्न है निमलिकित अभिलेखों में से किसमे असोक का नाम अलेख हुआ है तो अभी मैंने आपको बताया कि मास्की एवं गुर्जरा अभिलेख में असोक का नाम अलेख हुआ है यानि इन दोनों मास्की एवं गुर्जरा अभी लेख में असोक का नाम असोक मिलता है यानि इसका right answer है option A गुर्जरा में ठीक है अगला प्रस्न है कलिंग यूध की विजय तथा छत्रियों का वर्नन असोक के किस सिला लेख में है तो कलिंग यूध की विजय का वर्नन एवं असोक के हिर्दय परिवर्तन की बात तथा छत्रियों का वर्नन असोक के तेरहमा सिला लेख में ठीक है और उसने सदा के लिए यूध को त्यागने की घोशना कर दी ठीक है कलिंग यूध के बाद समराट असोक ने अपने राजा भिसेक के आठवे वर्ष लगवग 261 हिसापूर्व में कलिंग पर आक्रमन किया था कब 261 हिसापूर्व में अगला प्रशन है किस अस्थान के निकट प्रसीद कलिंग यूध लड़ा गया था तो कलिंग यूध प्राचिन काल में ओडिसा राज के धोली नामक अस्थान के निकट लड़ा गया था नेक्स्ट क्विशन है सारनाथ में किस समराट का अस्थम है तो देखे सारनाथ में जो है समराट असोक का अस्थम है यानि इसका right answer है option A, समराट असोक का, समराट असोक ने जब बहुत धर्म अपना लिया, उसके बाद उसने धर्म के परचार परसार के लिए अनेक कारे की, भगवान बुथ से समंधित अस्थानों पर समराट असोक दुवारा अस्थम लेख एवं सिरा लेख बनवाए गये थे भारत का राच्चिन जो है, उसे कहां से लिया गया है, तो उसे सारनाथ इस्तिद सीह अस्थम से लिया गया है, ठीक है, कई बार question पूछा गे एक्जाम में कि भारत का राच्चिन कहां से लिया गया है, तो सारनाथ इस्तिद सीह अस्थम से लिया गया है, सारनाथ कहां पे ह भगवान गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश दिया था, ठीक है, सारनाथ में, और सरवाधिक उपदेश गौतम बुद्ध ने कहा दिया था, सरावस्ति में दिया था, तो आप इन्हें भी याद रखेगा, अगला प्रशने है, निमलिखित में से असोक का उत्राध अधिकारी कौन था, तो पुरानों और बौध गरंथ दिव्यावदान के अनुसार असोक का उत्राधिकारी कुनाल था, ठीक है, बिंदुसार कौन थे, तो बिंदुसार जो है सो असोक के पिता थे, और ये राहुल कौन था, तो ये भगवान गौतम बुद्ध के पूत्र अगला प्रशन है, सांची का स्थूप किस कलावा मुर्ति कला का निरूपन करता है, तो सांची का स्थूप जो की मध्यपरदेश में है, ये स्थूप बौध कलावा मुर्ति कला का निरूपन करता है, यानि इसका राइट आंसर है, option B, बौध कला का, ठीक है, सांची का प्रशिद सांची अस्तम किसके समय में बना था तो इसका राइट आंसर है आप्शन चांदी तथा तामबे के बने होते थे इन शिकों को निश्क और शुवर्न कहा जाता था प्रशिद सांची अस्तम किसके समय में बना था तो इसका राइट आंसर है आप्शन सी असोक के समय में प्रशिद सांची का अस्तम समराट असोक ने बनवाय था अगला प्रस्न है असोक के अभिलेख को सर्वपर्थम किस ने पढ़ा तो देखे असोक के अभिलेख को सर्वपर्थम जेम्स प्रिंसेप ने पढ़ा था या जो थे जेम्स प्रिंसेप ये अंग्रेश थे और कप पढ़ा था तो 1877 में ठीक है तो समराट असोग जो था वकिस धर्म का समर्थक था बहुत धर्म का था उसने बहुत धर्म के परचार के लिए अनेक भीच्छों को न्यूक्त किया था इसी क्रम में उसने अपने पूत्र महेंद्र और अपनी पूत्री संग मित्रा को स्रिलंका में बहुत धर्म के परचार के ले भेजा था यानि इसका राइट आंसर है option D, option A और B दोनों से यह ठीक है अगला प्रस्न है असोक ने किस बौध साधू से प्रभावित होकर बौध धर्म अपनाया तो इसका राइट आंसर है option C उपगुप्त से समराट असोक ने उपगुप्त नामक बौध साधू से प्र किस वर्स में हुआ था तो कलिंग यूद यानि समराट असोक ने कलिंग पर आक्रमन कब किया था तो इसने अपने राजा भिसेक के आठ्वे वर्स असोक का राजा भिसेक कब हुआ था 279 इसा पूर्व में हुआ था यानि कलिंग पर आक्रमन राजा भिसेक के आठ्वे वर एक असोक केकी सिलालेख में मिलता है तो तेरहवें सिलालेख में मिलता है नेक्स्ट क्विशन है मौरी काल के दोरान सिच्छा का सबसे प्रसीध केंद्र निम्न में से कौन सा था तो मौरी काल में सिच्छा का सबसे प्रसीध केंद्र तच्सिला था तचसिला विश्विद्याले में देश विदेश के छात्र पढ़ने आते थे तचसिला यह वर्तमार में कहा है तो पाकिस्तान में है चंद्रगुप्त मौरी ने सैनिक सिच्छा तचसिला से ही प्राप्त किया था चानक्य जो थे चंद्रगुप्त मौरी के गुरु वे तचसि गुरु चानक के तचसिला विद्या केंद्र से समंदित थे ठीक है वे जो थे चानक के वे तचसिला विश्व विद्याले के प्रसीद आचारिय थे सिछक थे अगला प्रस्न है मौरी वन्स के सासन के दोरान अस्थानिक कौन था तो मौरी वन्स के सासन के दोरान अस्थानिक जो था वह जिल्ला का परसासक होता था यानि इसका right answer option A जिला परसासक next question है असोक के सिला लेख किस लिपी में खुदे हुए हैं तो असोक के अभिलेख यानि सिला लेख ब्रामी लिपी में खुदे हुए हैं और खरोष्ठी लिपी का अभी लेख उत्तर पसिम पाकिस्तान से प्राप्त हुए है और सेस भारत से ब्रामी लिपी के अभी लेख मिले है ठीक है अगला प्रस्ण है मौरिकाल में सीता से क्या तात परी है तो मौरिकाल में सीता जो है या राज के भूमी यानि सरकारी भूमी से प्राप्त आई को कहा जाता था जैनि इसका right answer option C, सीता से राज के भूमी से प्राप्त आई है ठीक है सीता से क्या ताथ परी है? राज के भूमी से प्राप्त आई अगला प्रस्ण है किसके सासन काल में डाई मेकस भारत आये था? तो डाइमेकस जो है यह एक मतलब राजदूत था ठीक है यह बिंदु सार के दर्बार में आया था भारत आया था और इसे किस ने भेजा था तो इसे सिरियन नरेस एंटी योकस ने भेजा था चंदरगुप्त मौरी के दर्बार में कौन आया थे तो वह आया थे मेगस्थनी जाये थे ठीक है और समराट असोक के दर्बार में कौन आया थे तो डिया निश्यस नामक राजदूत भारत आया थे ठीक है अगला प्रस्ने है क्वेशन नमर 33 असोक का समकालिन तूरमय कहां का राजा था तो देखे तूरमय जो था जो की असोक का समकालिन था यह मिस्र का आ जा था यह इसका रैट आंसर ओंशन A नेक्स्ट कुछिशन है सांची का स्थूप किस ने बनवाया तो सांची का स्थूप जो है इसे समराट असोक शुक ने बनवाए था यह इसका राइट असोर ऑप्शन प्शन C है अगला प्रस्न है मारी वंस के ततकाल बाद कि सवंस बी मौरिवन्स का अंतिम राजा कौन था तो ब्रिहदरत था और इसकी हत्या किसने की इसके सेनापती पुष्यमित्रसूंग ने कर दी और उसके बाद पुष्यमित्रसूंग ने ब्रिहदरत की हत्या करके मगध पर एक नए राजवन्स के स्थापना की कौन सा राजवन्स सू आप हमें comment box में दीजेगा और देखिए अगर आप इस वीडियो का quiz खेलना चाहते हैं तो Google पर जाएए और वहाँ पर सर्च किजिए www.forApKiSuccess.in वहाँ पर सर्च करने पर देखिए उपर में आपको इस टैप का एक link मिलेगा उसे open कीजिए और वहाँ से इस वीडियो का quiz प्ले कीजिए ठीक है अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे like दता share जरूर कीजिएगा मिलते हैं next वीडियो में thanks for watching